Hello, how are you all? I hope you all are fit, fine and happy at your home. Remember the story of Chinky and Minky? तो Chinky और Minky जब अपने मामा के घर गए, तो उनको उनके और भी भाई बहन नज़र आए यहाँ पे. है ना? इन लोगों ने प्लाइन किया कि चलो हम पतां उड़ाते हैं. अब सबने अपने अपने मन का पसंद का कलर का एक धागा ले लिया. Strings और ये सारे Strings उनको सबने अपने अपने कलर से, मन पसंद कलर से उसकी standing line बनाई. कैसे बनाई? ये था बबलू. बबलू को रैड कलर पसंद था. तो बबलू ने रैड कलर की String बनाई अपनी. फिर ये था पिंक कू. पिंक कू को अपने नाम की तरह पिंक कलर पसंद था. तो उसने पिंक कलर की स्ट्रिंग बनाई उसके बाद ये थी हमारी चिंकी अभी मिंकी रेस्ट कर रहे थी तब तक चिंकी पतंग उड़ा रहे थी तो चिंकी ने क्या किया अपना फेवरिट कलर उसका फेवरिट कलर था ग्रीन ये उसने green color से अपना string बनाया और उसके दो भाई और थें एक का नाम था बबलू बबलू तो ये था है ना इसका नाम क्या था इसका नाम था इसका नाम था गोलू और इसका नाम था भोलू तो गोलू और भोलू को कौन कौन से color प्रसंद थे बलू ये गोलू ने blue color बना दिया अपना string और भोलू को पसंद था purple तो भोलू ने purple color से बना दिया और इस तरह से सारे बच्चों ने मिलकर पतंग उड़ाई आप भी अपने मामा के घर जाते हो तो मस्ती करते हो ना पतंग उड़ाते हो ना वैसे यहाँ पर चिंकी और मिंकी आये तो उन्होंने अपने भाईयों के साथ खेला ओके सो अब हम हम भी चले पतंग उड़ाई आने बाई बाई